नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, ये है HPSSC का प्रीवियस पेपर, जिसका कि हम हिस्ट्री वाला सेक्शन डिस्कस करेंगे और मॉक टेस्ट के रूप में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, 24 क्वेश्चन हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें और वीडियो के अंत तक बने रहें, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन हम फुल एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस करेंगे, ताकि आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल सके। और फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसी प्रकार की कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड हर वीडियोज़ के लिए साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, ताकि इस तरह का कंटेंट आपको आगे भी लगातार मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का हिस्ट्री जीके का मॉक टेस्ट। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 55 यानी कि मॉक टेस्ट का क्वेश्चन नंबर 1 है ये। Great stupa at Sanchi is in. Sanchi का महान स्तूप कहाँ पर है? ऑप्शन आपके सामने आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश। बताइए फ्रेंड्स, सांची का महान स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, मध्य प्रदेश। देखिए, सांची का महान स्तूप ये मध्य प्रदेश में है और यह स्तूप तीसरी शताब्दी में सम्राट अशोक ने बनवाया था। कौन सी शताब्दी में बनवाया था ये? तीसरी शताब्दी में सम्राट अशोक द्वारा ये बनवाया गया था। Next question, the capital of Satavahanas was located at. सातवाहनों की राजधानी कहाँ स्थित थी? ऑप्शन देखिए, अमरावती, दुर्ग, नालदुर्ग या पैठन। बताइए बताइए फ्रेंड्स, राइट आंसर इसमें क्या होगा? सातवाहनों की राजधानी कहाँ पर स्थित थी? तो राइट आंसर इसमें होगा पैठन। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। सातवाहनों की राजधानी जो थी ये थी पैठन में। और देखिए, सातवाहन वंश का संस्थापक जो था उसका नाम था सीमुक। क्या नाम था? सीमुक नाम था, जिसने सातवाहन शासन की स्थापना की थी। इसके साथ देखिए, इसकी राजधानी पैठन या प्रतिष्ठान थी। इसका दूसरा नाम क्या था? प्रतिष्ठान। और शतकर्णी इस वंश का सबसे पहला शक्तिशाली शासक था, जिसने दक्षिण पथपति की उपाधि भी ग्रहण की थी। तो सातवाहन वंश का जो शक्तिशाली शासक था उसका नाम था शातकर्णी, जिसने कि दक्षिण पथपति की उपाधि ग्रहण की थी। Next question, the third Sangam was held at. तीसरा संगम हुआ था। ऑप्शन देखिए, मदुराई, तूतीकोरिन, अरिकामेडु या एर्नाकुलम। बताइए फ्रेंड्स, तीसरा संगम कहाँ पर हुआ था? तो तीसरा संगम हुआ था मदुराई में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। और इस संगम के अध्यक्ष जो थे उनका नाम था नक्कीकर। क्या नाम था? तीसरे संगम के अध्यक्ष का नाम था नक्कीकर। और संगम क्या होता है फ्रेंड्स? संगम तमिल कवियों का संघ या मंडल था। तमिल कवियों का एक संघ या मंडल था, उसे संगम कहा जाता था। और दूसरा संगम जो था ये कपाटपुरम में हुआ था और इसके अध्यक्ष कौन थे? वो थे तोलकापियर। कौन थे? तोलकापियर इसके दूसरे संगम के अध्यक्ष थे। और ये होता कपाटपुरम में। कहाँ पर हुआ था दूसरा संगम? कपाटपुरम में ये हुआ था। और प्रथम संगम जो था, प्रथम संगम भी मदुरई में हुआ था और इसके अध्यक्ष कौन थे? अगस्त्य ऋषि। प्रथम संगम के अध्यक्ष थे अगस्त्य ऋषि और यह भी मदुरई में हुआ था।
Next question, who was the court poet of Samudragupta? Samudragupta के दरबारी कवि कौन थे? ऑप्शन देखिए हरिसेन, आर्यभट्ट, नागार्जुन या अश्वघोष। बताइए फ्रेंड्स, समुद्रगुप्त के दरबारी कवि कौन थे? तो राइट आंसर होगा option number A Harisena. Samudragupta के दरबारी कवि थे हरिसेन, जिसने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? हरिसेन ने की थी, जो कि समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। और समुद्रगुप्त को देखिए अश्वमेध यज्ञ कर्ता तथा कविराज के नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था समुद्रगुप्त को? अश्वमेध यज्ञ कर्ता तथा कविराज के नाम से। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके लिए, आप इसका आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। किसने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था? कौन था वो जिसने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था? और इसके साथ देखिए, समुद्रगुप्त ने महान बौद्ध भिक्षु वसुबंधु को संरक्षण दिया था। महान जो बौद्ध भिक्षु था वो किसके संरक्षण में था? उसका नाम था वसुबंधु। महान बौद्ध भिक्षु वसुबंधु, ये जो था ये समुद्रगुप्त के संरक्षण में था। Next question, Harshavardhana was defeated by. Harshvardhan को किसने हराया था? ऑप्शन आपके सामने, पुलकेशिन द्वितीय, शशांक, नरसिंह वर्मन या नन ऑफ दिस. बताइए फ्रेंड्स, हर्षवर्धन को किसने हराया था? तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पुलकेशिन द्वितीय। हर्षवर्धन को हराया था पुलकेशिन द्वितीय ने। और हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरित, उसकी रचना की थी बाणभट्ट ने। हर्ष हर्षवर्धन की जो जीवनी थी उसका नाम था हर्षचरित और उसकी रचना की थी कवि बाणभट्ट ने। इसके साथ देखिए, चीनी यात्री ह्वेन सांग जो था ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था और इसका जो विवरण मिलता है ये पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में मिलता है। पुलकेशिन द्वितीय का जो ऐहोल अभिलेख है उसमें इसका विवरण मिलता है कि चीनी यात्री जो है ह्वेन सांग ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। तो ऐहोल अभिलेख ये किसका अभिलेख है? ये है पुलकेशिन द्वितीय का। Next question, Takshashila university was situated in. Takshashila विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तक्षशिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन देखिए पाकिस्तान, बर्मा, इंडिया या बांग्लादेश। बताइए फ्रेंड्स, तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा option number A Pakistan. Takshashila विश्वविद्यालय पाकिस्तान में स्थित था और यह विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था जिसकी स्थापना 700 वर्ष ईसा पूर्व में हुई थी। तो विश्व का जो पहला विश्वविद्यालय था उसका नाम था तक्षशिला विश्वविद्यालय। और इसी के साथ इस, इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके लिए देखिए, बताइए भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा था? इसका आंसर आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन था, क्या नाम था उसका? Next question, who built the Khajuraho temples? Khajuraho के मंदिर किसने बनवाए थे? ऑप्शन देखिए बुंदेला, सिंधियाज, होलकर्स या चंदेल। बताइए राइट आंसर क्या होगा, खजुराहो के मंदिर किसने बनवाए थे? तो राइट आंसर इसमें हमारा हो जाएगा चंदेलों ने। खजुराहो के मंदिर बनवाए थे चंदेलों ने, option number D right answer होगा। और खजुराहो के मंदिर जो है ये मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित हैं। कहाँ पर स्थित है ये? मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित हैं खजुराहो के मंदिर।
Next question, who introduce the iqta system? इक्ता प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? ऑप्शन आपके सामने देखिए, इल्तुतमिश, बलबन, कुतुबुद्दीन ऐबक या मोहम्मद गौरी। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा? इक्ता प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? तो इक्ता प्रणाली जो थी ये प्रारंभ की थी इल्तुतमिश ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। इसके साथ देखिए इल्तुतमिश ने 40 तुर्क सरदारों का एक दल जिसे कि तुर्काने चहलगामी या चालीसा भी कहा जाता था, ये बनवाया था इल्तुतमिश ने। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। 40 तुर्क सरदारों का एक दल तुर्काने चहलगामी या चालीसा किसने शुरू किया, बनवाया था? ये बनाया था इल्तुतमिश ने। और साथ में देखिए इल्तुतमिश ने जीतल तथा टंका नामक सिक्के चलाए थे। कौन से सिक्के चलाए थे इसने? जीतल और टंका नामक सिक्के। और इल्तुतमिश ने ही कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा शुरू की गई कुतुब मीनार के काम को इसने पूरा करवाया था। तो कुतुब मीनार का काम शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन पूरा इसे करवाया था इल्तुतमिश ने। इसी क्वेश्चन से रिलेटेड चार क्वेश्चन आपके लिए, आप इस इनका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए, चौगान खेलते समय किस शासक की मृत्यु हुई थी? ये क्वेश्चन आपके लिए। दूसरा देखिए, अजमेर में अढ़ाई दिन का झोंपड़ा किसने निर्मित करवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन देखिए, सिजदा तथा पावोश की रीति किसने प्रारंभ की थी? और इसके अलावा देखिए, मोहम्मद गौरी के सिक्कों पर एक ओर तो कलमा खुदा रहता था तथा दूसरी ओर किस देवी की आकृति अंकित रहती थी? ये चार क्वेश्चन जो है आप इनका आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, who was called the Akbar of Kashmir? Kashmir का अकबर किसे कहा जाता है? ऑप्शन की बलबन, जैनुल आबिदीन, हुसैन शाह या नन ऑफ दिस। बताइए राइट आंसर क्या होगा, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा option number B, Zainul Abidin. Kashmir का अकबर कहा जाता है जैनुल आबिदीन को। और जैनुल आबिदीन ने ही राज तरंगिणी तथा महाभारत का फारसी में अनुवाद करवाया था। तो ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में मिलता है कि किसने राज तरंगिणी तथा महाभारत का फारसी में अनुवाद करवाया था? तो ये करवाया था जैनुल आबिदीन ने, जिसे कि कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। Next question, Kabir was the disciple of, Kabir किसके शिष्य थे? ऑप्शन रामानंद, रामानुज, नानक या नन ऑफ दिस। बताइए राइट आंसर क्या होगा, कबीर जो थे ये किसके शिष्य थे? तो राइट आंसर इसमें हमारा हो जाएगा option number A, Ramanand. Friends Kabir जो थे ये रामानंद के शिष्य थे और सिकंदर लोदी के समकालीन थे। ये क्वेश्चन भी निकलता है एग्जाम में, कबीर जो थे किसके समकालीन थे? तो ये थे सिकंदर लोदी के समकालीन। Next question, which Sufi saint was called Mehboob Ilahi? किस सूफी संत को महबूब इलाही कहा जाता था? ऑप्शन देखिए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीद, शेख निज़ामुद्दीन औलिया या नन ऑफ दिस। बताइए फ्रेंड्स इनमें से कौन से सूफी संत थे जिन्हें महबूब इलाही भी कहा जाता था?
तो वो वाले संत थे Sheikh Nizamuddin Auliya. Option number C यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, शेख निज़ामुद्दीन औलिया। इन्हें महबूब इलाही या हज़रत निज़ामुद्दीन भी कहा जाता था। और इनका मकबरा जो है ये दक्षिण दिल्ली में स्थित है। तो शेख निज़ामुद्दीन औलिया का मकबरा जो है वो दक्षिणी दिल्ली में स्थित है। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके लिए देखिए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इनका मकबरा कहाँ पर स्थित है? इन, इसका आंसर आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। और बाबा फरीद जो थे, बाबा फरीद की दरगाह जो है ये पाकिस्तान में है। Next question, who among the following was an illiterate? निम्न में से कौन सा अनपढ़ था या अशिक्षित था? कौन सा शासक था जो अनपढ़ या अशिक्षित था? ऑप्शन देखिए, जहांगीर, शाहजहां, अकबर या औरंगजेब। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर इसका। तो वो वाला शासक था अकबर। अकबर अनपढ़ तथा अशिक्षित था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अकबर से रिलेटेड देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, पानीपत के दूसरे युद्ध 1556 में, जो कि 1556 में हुआ था पानीपत का दूसरा युद्ध, ये हुआ था अकबर और हेमू विक्रमादित्य के बीच में। तो अकबर ने हेमू विक्रमादित्य को पराजित किया था पानीपत के दूसरे युद्ध 1556 में। और हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था 1576 ईस्वी में, 1576 में। तो इसमें मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप को पराजित किया था अकबर ने। और फतेहपुर सीकरी में धार्मिक परिचर्चाओं के लिए उसने ही, यानी कि अकबर ने ही फतेहपुर सीकरी में धार्मिक परिचर्चाओं के लिए 1575 ईस्वी में, 1575 ईस्वी में उसने इबादत खाने की स्थापना की थी। तो इबादत खाने की स्थापना, ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में मिलता है कि इबादत खाने की स्थापना किसने की थी, तो ये की थी अकबर ने। और किस कारण की थी? धार्मिक परिचर्चाओं के लिए। Next question, Shivaji defeated the Mughals in the battle of. Shivaji ने किस युद्ध में मुगलों को पराजित किया था? ऑप्शन देखिए, शिवनेर, रायगढ़, सलहार या पुरंदर। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा? शिवाजी ने किस युद्ध में मुगलों को पराजित किया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सलहार। शिवाजी ने सलहार के युद्ध में मुगलों को पराजित किया था। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। और देखिए 1656 ईस्वी में रायगढ़ को उसने अपनी राजधानी बनाया था। ये रायगढ़ जो थी ये शिवाजी की राजधानी बनी थी 1656 ईस्वी में। इसके साथ देखिए चौथ और सरदेशमुखी कर जो थे ये भी शिवाजी ने चलाए थे। कौन से कर? चौथ और सरदेशमुखी कर, ये चलाए थे शिवाजी द्वारा। Next question, who were the first European to reach India for trade? वे प्रथम यूरोपियन कौन थे जो व्यापार के लिए भारत पहुंचे थे? ऑप्शन देखिए, पुर्तगाली, ब्रिटिश, डच या फ्रेंच। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर कौन सा होगा इसमें से? प्रथम यूरोपियन जो भारत में व्यापार के संबंध से यहाँ पहुंचे थे तो वो थे पुर्तगाली। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा व्यापार करने के उद्देश्य से सत्रह मई सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी को ये भारत आया था। क्या नाम था उसका? वास्को डी गामा। और इसने ही भारत आने का समुद्री मार्ग भी खोजा था। तो भारत आने वाले समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने। और भारत आने वाला दूसरा पुर्तगाली जो था उसका नाम था पेड्रो अल्ब्रेज कैब्राल। क्या नाम था उसका? पेड्रो अल्ब्रेज कैब्राल। ये दूसरा पुर्तगाली था जो भारत आया था और ये आया था पंद्रह सौ ईस्वी में।
Next question, the Vijay Stambh tower of victory at Chittor was built by. Chittor में विजय स्तंभ किसने बनवाया था? ऑप्शन राणा प्रताप, राणा कुंभा, राणा सांगा या नन ऑफ this. बताइए फ्रेंड्स, चित्तौड़ का विजय स्तंभ किसने बनवाया था? तो राइट आंसर होगा option number B, Rana Kumbha. Chittor का जो विजय स्तंभ था ये बनवाया था मेवाड़ के राजा राणा कुंभा द्वारा। Next question, who converted Sikhs into a martial race? किसने सिखों को एक सामरिक जाति में परिवर्तित किया था? ऑप्शन देखिए, अर्जुन देव, गोविंद सिंह, हरगोविंद या तेग बहादुर। बताइए फ्रेंड्स, किसने सिखों को एक सामरिक जाति में परिवर्तित किया था? तो सिखों को सामरिक जाति में परिवर्तित किया था गुरु गोविंद सिंह द्वारा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाली सिस्टम कंसर्न, यहाँ हाटी की जगह हाली होगा। हाली प्रणाली संबंधित है, यानी कि हाली प्रणाली जो है किससे संबंधित है? ऑप्शन देखिए, बंधुआ मजदूर, अस्पृश्यता, किसानों का शोषण या निरक्षरता। बताइए फ्रेंड्स, हाली प्रणाली किससे संबंधित है? तो हाली प्रणाली संबंधित है बंधुआ मजदूरी से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा, बॉन्डेड लेबर, बंधुआ मजदूरी। Next question, the Fort William College at Calcutta was founded by. Calcutta के फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन देखिए, Lord Wellesley, Lord Macaulay, Lord Ellenborough या लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर इसका होगा option number A, Lord Wellesley ने। कलकत्ता के फोर्ट विलियम की स्थापना की थी लॉर्ड बेलेजली ने 10 जुलाई 1800 को। कब की थी? 10 जुलाई 1800 ईस्वी में। और लॉर्ड कॉर्नवालिस जो थे इन्होंने स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था जो थी ये लागू की थी सतारह सौ तिरानवे ईस्वी में, 1793 में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था शुरू की थी। Next question, Kuka movement was organised by. Kuka आंदोलन आयोजित किया था। ऑप्शन देखिए, गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक जी, गुरु रामदास ने या गुरु राम सिंह ने। बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर डी, कूका आंदोलन जो था ये आयोजित किया था गुरु राम सिंह द्वारा, पंजाब में ये आयोजित हुआ था। Next question, the governor general of India during sepoy mutiny was. सिपाही विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन देखिए, Lord Canning, Lord Dalhousie, Lord Hardinge या लॉर्ड लिटन। बताइए राइट आंसर क्या होगा? सिपाही विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो राइट आंसर होगा option number A, Lord Canning. सिपाही विद्रोह जो हुआ था इसके समय भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन एक आपके लिए देखिए, सिपाही विद्रोह कौन सा विद्रोह जो है जिसे सिपाही विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है? आप इसका आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। सिपाही विद्रोह के नाम से कौन सा विद्रोह जाना जाता है? Next question, the founder of the Indian Association was. Indian Association या भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन आपके सामने देखिए, Dadabhai Naoroji, Bal Gangadhar Tilak, A O Hume, S N Banerjee यानी कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो बताइए फ्रेंड्स, इंडियन एसोसिएशन या भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर होगा हमारा S N Banerjee. Option number D right answer है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने, और कब की थी? 1876 ईस्वी में, 1876 में।
Next question, Shri Aurobindo Ashram is situated in. Shri Aurobindo Ashram कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन देखिए तमिलनाडु, कर्नाटक, रामेश्वरम या पांडिचेरी। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा? श्री अरबिंदो आश्रम ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है पांडिचेरी में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और श्री अरबिंदो आश्रम की स्थापना जो की थी ये की थी अरविंद घोष द्वारा। ये की थी उन्होंने 24 नवंबर 1926 ईस्वी को। कब की थी? 24 नवंबर 1926 ईस्वी को अरविंद घोष जी ने श्री अरबिंदो आश्रम की स्थापना की थी पांडिचेरी में। Next question, who addressed Gandhi ji as one man boundary force? किसने गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स या एक आदमी सीमा बल के नाम से संबोधित किया था? ऑप्शन देखिए चर्चिल, एटली, माउंटबैटन या साइमन। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा? वन मैन बाउंड्री फोर्स के नाम से किसने संबोधित किया था गांधी जी को? तो राइट आंसर इसका होगा option number C, Mountbatten. Mountbatten ने गांधी जी को वन मैन आर्मी फोर्स के नाम से संबोधित किया था और माउंटबैटन जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। Next question, who gave the concept of Sampurna Kranti? संपूर्ण क्रांति की अवधारणा किसने दी थी? ऑप्शन देखिए जयप्रकाश नारायण, महात्मा गांधी, कार्ल मार्क्स या लेनिन। बताइए राइट आंसर क्या होगा? संपूर्ण क्रांति की अवधारणा किसने दी थी? तो राइट आंसर इसका होगा option number A, Jayaprakash Narayan. Friends संपूर्ण क्रांति की अवधारणा दी थी जयप्रकाश नारायण ने। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर होगा। तो इसी के साथ फ्रेंड्स अभी हमने हिस्ट्री का मॉक टेस्ट जिसमें कि 24 क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अपना स्कोर जो है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें और यदि अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। तो जल्दी ही मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.